अज़ हम बनाएंगे कैरेट पटाटो सूप विल्कम बैक टो मैं चैनल उशा राना कैरेट पटाटो सूप बनाने के लिए हमें चाहिए दो कैरेट मैंने इसको काट लिया है रफली काट लिया है और मैंने लिया है एक आलू एक आलू लिया है और इसके बार मैंने लिया है एक प्यास वो भी मैंने रफली काट लिया है और हमें चाहिए 15-20 जो है पालक के पत्ते और इसको भी मैंने बरी काट लिया है और हमें चाहिए सॉल्ट, काली मिल्च, ब्लैक पेपर और आधा कफ मिल्क और हमें चाहिए बटर तो चलिए शुरू करते हैं कैरेट सूप बनाना तो सबसे पहले हम आड़ कर देंगे कैरेट और आड़ करेंगे हम पटाटो और क्याज अब हम आड़ करेंगे दो कप पानी पानी आड़ करेंगे दो कप और इसको हम उबाल लेंगे अच्छे से उबाल लेंगे तो उबाल लेंगे हम जाना लेते हैं उबालने के बाद हमने इसकी प्यूरी बनाना है गाजर, आलू और प्यास को हमने उबाल लिया और उसकी ऐसे प्यूरी बना ली हमने मिक्सी से उसको निकाल लिया देखिए इस तरीके से कितना अच्छा कलर आया हुआ है अब हम शुरू करते हैं सूप बनाना गास को जला लेंगे और एड करते हम थोड़ा सा बटर थोड़ा बटर आड कर लेंगे और ध्यान रहे बटर जले नहीं तो आज को हम धीमी कर लेंगे जायस हम धीमी कर लेंगे बटर को मेल्ट होने देते हैं बटर मेल्ट होने लगा है आज कर सरदिया है और खूब सूप बना कर आप पीजिए काफि सारे सोप की रेसिपी में बनाने वाली हूँ आप जरूर ट्राइ किजिएगा बटर हमारा मेल्ड हो चुका है अब इसमें आड़ करेंगे हम यह जो पालक हमने चौप करी हुई है इसको आड़ कर देंगे और इसको अच्छे से पका लेंगे, पालक को पका लेंगे हम, पालक जो है हमने पका लिया है, पालक पक सुके हैं, अब इसके हम आट करेंगे प्यूरी, जो कैरेट वाली प्यूरी है, मिक्शर हम इसको आट कर देंगे इसमें, habits और अच्छे से मिला लेंगे में अब हम इसमें आड करेंगे यह जो आधा कफ स्टीद में हमने दूदra दीक्षर है इसमें और इसमें करेंगे हम भुछ ते अच्छा कलर आया हुआ है है 강 एक क्लेम आया हुआ है इसमें आज करेंगे हम salt अपने taste के according और add करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च आप लाल मिर्च भी यूज कर सकते हो देगी मिर्च लेकिन अभी हम इसको ऐसे ही काली मिर्च के साथ ही बनाएंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको एक उबाल आने रिएंगे उबाल लेते हैं इसको बहुत ही अच्छा जो है सूप बना हुआ है देखिए कितना अच्छा सूप बना हुआ है देखिए और इसको हम एक उबाल आने देते हैं अभी सूप जो है हमारा ओबल गया है और देखो कितना अच्छा कलर आया हुआ है इसको हम निकाल लेते हैं गोल में एक गोल में निकालेंगे इसको हम और इसको गार्निश करेंगे हम कोरियंडर ले उसके साथ धनिया पता के साथ इसको गार्निश करेंगे हम सूप बहुत ही बढ़िया दिख रहा है बहुत ही सिंपल है इसको बनाना आप असानी से अपने घर में ही सूप बना सकते हैं कोरिय पैकेट रेडिमेट खरिद कर लाने की जरूरत नहीं है घर में ही जो समान अवेलेबल होता है उससे असानी से जो है सूप बना सकते हैं देखिए कितना अच्छा सूप बना हुआ है बहुत ही अच्छा है और बड़ी अच्छी खुश्बू आ रही है आप भी इसको जरूर बनाइए और अगर आपको ये डिश अच्छी लगी तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू बेरी मच मैं फिर आऊंगी एक नही डिश के साथ धन्यवाद